अपने एक प्रिकल सीज किसान से मुलाकात कर बाता हूँ इन्होंने अपनी अलू की फसल में हमारा प्रोडक्स इस्तिमाल किया है आप अपने बारे में बताईए मैं बिर्जे सिंग ग्राम गाजी प्रुवा डिश्टिक कन्नोज उत्तर प्रदेस का रहने वाला हूँ हमारे खेद में तीन एकड़ हमारे पास जमीन है और तीनों एकड़ में आलू की फसल है हमने आरे खेद में लल्पतिया और वो प्र्रा की कुछ लच्छन महसूस हुए हमने तो टेक टापर डलवाया था टेक टापट डलाने से हमारे खेट में जो ललपतिया और पर्रा के सिकायती वो वहीं हो की वहीं रुप गई उसके बाद नया किल्ला उत्पन हुआ और जो पडोस में नहीं डाला था उनके खेट साफ हो गए है सब्सक्राइब पर तो पिशली बार हमारा खेत बिल्कुल पीला पन हो गया था तो हम टेकटा पर दो बार के चुछ नहीं परदा होगा कुछ नहीं के लिए उसमें बहुत मोटा अलू स्वाइच का अलू निखला था पिशली बार हमारा संदूरी अलू था बहुत अच्छा प्रोडिक्सन द तो पर राएं यहां कि बात करें तो मैं यहां की भासा में लोगा पर्शा ललपतिया यह कंवे कोई कारण जो पत्तिओं पर क्रिएट होते हैं । उसके लिए ज्समें बाप बन करीकुल आम आल्स आंगर के कि यसा कि आप देख पा रहे हैं तो आपकी खेट की अप इच्छा इस खेट की क्या कंडीशन है तो हमारे और भी खिसांद भाई जो आपको सुन रहे हैं उनके लिए आपका क्या बिचार है उनके लिए ये विचार है कि एंगली साल से आलू में टेक्टा पर बहुत जरूरी है अच्छा बहुत जरूरी है टेक्टा पर पैदाबार के लिए और आलू को बढ़या नया किल्ला देता है